Hello everyone, this is Prakshi, you are watching BioLearnum. तो बच्चे आज हम पढ़ेंगे fertilization और implantation के बारे में। fertilization जैसे कि आप सबको पता ही होगा, यानी मेल और फीमेल गैमीट का फ्यूजन। जब मेल और फीमेल गैमीट आपस में फ्यूज करते हैं तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं fertilization. इसका एक दूसरा नाम भी है सिनगैमी, ठीक है। अब इसके अलावा implantation का प्रोसेस क्या है? implantation यानी जब हमारा fertilization का प्रोसेस हो गया तो जाइगोट फॉर्मेशन हो जाएगी। अब ये जाइगोट आगे एम्ब्रियो में कन्वर्ट होगा, तो ये जो हमारा डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो क्या करता है, वो जाके मदर की यूट्रस की लाइनिंग के साथ, मदर का uterus you can see over here, इस पर्टिकुलर जगह पर यूट्रस की लाइनिंग में, लाइनिंग कौन सी, इनर मोस्ट लाइनिंग, क्या नाम था, एंडोमेट्रियम। तो एंडोमेट्रियम के साथ जाकर हमारा डेवलपिंग एम्ब्रियो क्या हो जाता है, अटैच हो जाता है। तो उस अटैचमेंट को, जब हमारा डेवलपिंग एम्ब्रियो अटैच हो रहा है यूट्रस की इनर मोस्ट लाइनिंग के साथ, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं implantation. इम्प्लांट यानी एम्बेड हो जाना, अंदर धस जाना। तो हमारा जो एम्ब्रियो है वो अंदर धस जाएगा मदर की यूट्रस की वॉल के साथ। तो इन दोनों टॉपिक्स के बारे में इस छोटी सी वीडियो के अंदर हम बात करेंगे, बने रहिएगा वीडियो की एंड तक। तो शुरू करते हैं fertilization से। अब मेंस्ट्रुअल साइकिल के मिड के अंदर फोर्टीन्थ डे के अंदर क्या हुआ था, ओव्यूलेशन हुआ था। जो फीमेल की ये ओवरीज हैं, इन ओवरीज के अंदर से सेकेंडरी oocyte, जिसकी अभी मियोसिस टू कंप्लीट नहीं हुई है, वो रिलीज हो चुका है कहाँ पर, फैलोपियन ट्यूब के अंदर। तो हमारा सेकेंडरी oocyte यहाँ से निकल के फैलोपियन ट्यूब के अंदर एंटर कर जाता है। अगर मैं इस सेकेंडरी oocyte या फिर अनफर्टिलाइज्ड एग के बारे में बात करूं तो इस एग की दो लेयर्स होती हैं, outermost two coverings are there जो कि इसको प्रोटेक्शन का पर्पस सॉर्ट करेंगी। जो इसकी सबसे बाहर वाली लेयर है उस लेयर का नाम है कोरोना रेडिएटा, और ये लेयर जो होती है बहुत ही टफ होती है। दूसरी लेयर जो इनर मोस्ट है उसका नाम है जोना पेल्यूसिडा। तो ये जो दो लेयर्स हैं ये हमारे इस एग को प्रोटेक्शन का काम करेंगी और एक से ज़्यादा स्पर्म फ्यूज ना हो इस एग के साथ, इस चीज़ को भी चेक करेंगी। तो यहाँ पर फोर्टीन्थ डे पर ये जो पर्टिकुलर हमारा अनफर्टिलाइज्ड एग है, सेकेंडरी oocyte है, ये रिलीज हो चुका है ओवरी से। ओवरी से ये रिलीज होकर फैलोपियन ट्यूब के अंदर एंटर करता है। अब फैलोपियन ट्यूब के टोटल चार रीजन्स हैं। नीचे वाले इस रीजन के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ये है हमारा फिम्ब्रे रीजन। फिम्ब्रे के ऊपर आता है इनफंडिब्यूलम रीजन, थोड़ा सा फूला हुआ रीजन, ठीक है। उसके बाद आता है एम्पुला रीजन।
ठीक है। और एम्पुला रीजन के बाद आता है इस्थमस रीजन। इस्थमस यानी जंक्शन, जंक्शन किसका? फेलोपियन ट्यूब और यूट्रस, उसको हम बोलेंगे इस्थमस। एम्पुला रीजन के ऊपर एग आकर क्या करता है? वेट करता है। और in case during that time female undergoes any unprotected intercourse, sexual intercourse होता है, तो उसके अंदर क्या होते हैं, स्पर्म्स यहाँ से वेजाइना के थ्रू एंटर करते हैं फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में और यूट्रस से होते हुए ऊपर फेलोपियन ट्यूब की तरफ आना शुरू हो जाते हैं। और हमारा जो साइट है FERTILIZATION का वो है एम्पुलरी इस्थमिक जंक्शन। एम्पुला और इस्थमस के बीच में यहाँ कहीं पर क्या होगा, हमारा FERTILIZATION का प्रोसेस कंप्लीट होगा। और ये FERTILIZATION का प्रोसेस जब कंप्लीट होता है तो इसके अंदर बहुत सारे इवेंट्स होते हैं। क्या-क्या चीज़ें होती हैं, जब हमारा स्पर्म एंटर करता है फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर, तो फीमेल के सबसे हेड रीजन में सबसे ऊपर क्या प्रेजेंट होता है, एक्रोसोम प्रेजेंट होता है। ये एक्रोसोम क्या करता है, इसके अंदर बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं। वो बहुत सारे एंजाइम्स यहाँ पर एग की इन लेयर्स को पेनिट्रेट करने में काम आएंगे। कौन कौन से एंजाइम्स प्रेजेंट होंगे? नंबर वन, हाइल्यूरोनिडेज। याद रखना है बच्चों, ये एक्रोसोम के अंदर प्रेजेंट होने वाले एंजाइम्स हैं। Second one is CPE, corona penetrating enzyme, corona radiata को पेनिट्रेट करने में काम आएंगे। ये हाइल्यूरोनिडेज कोरोना की लेयर को कोरोड करने के काम आता है। ये तो ये दोनों कोरोना रेडी को कोरोना रेडिएटा को पेनिट्रेट करेंगे। तीसरा हमारा जो एंजाइम है that is जोनालाइसिन। ये जोना को लाइस करने के, जोना को डिसॉल्व करने के काम आएगा। तो ये जो तीनों एंजाइम्स हैं वो रिलीज हो जाते हैं एक्रोसोम से और क्या होता है, हमारा स्पर्म अंदर की तरफ पेनिट्रेट कर जाता है। एक्रोसोम के नीचे क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस। जैसे ही एक्रोसोम इन सब चीज़ों को डिसॉल्व करता है, न्यूक्लियस स्लिपन हो जाता है, अंदर एंटर कर जाता है हमारे एग के न्यूक्लियस के साथ। तो एंटर कर जाएगा एग के न्यू एग के साइटोप्लाज्म के अंदर, और एंटर करने के बाद क्या होगा कि दोनों की फ्यूजन हो जाएगी, जिसको हम क्या बोलते हैं, सिनगैमी बोलते हैं। अब इस इवेंट के अंदर क्या हो रहा है ना कि हमारा यहाँ से जो सेकेंडरी ऊसाइट निकला था, तो सेकेंडरी ऊसाइट जब निकला था उसका मियोसिस टू अभी इनकम्प्लीट था। सेकेंडरी ऊसाइट ऊटिड में कन्वर्ट होगा और फ्यूजन हो जाएगा हमारे मेल के स्पर्म के न्यूक्लियस का फीमेल के एग के न्यूक्लियस के साथ।
दोनों न्यूक्लियस का फ्यूजन हुआ, इस इवेंट को हम बोलते हैं सिनगैमी fertilization. तो ये सारा काम हो गया, जाइगोट फॉर्मेशन हो गई। अब जब जाइगोट बन गया है तो ये जो जाइगोट है ये आगे अब डिवाइड करना शुरू करेगा। डिवाइड कैसे करता है? माइटोसिस के प्रोसेस के जरिए ये आगे डिवाइड करेगा। माइटोसिस के अंदर क्या होता है, हमारा जो न्यूक्लियस है वो न्यूक्लियस इक्वेशनल डिवीजन करेगा। अगर टू एन न्यूक्लियस है तो वो आगे टू एन सेल्स ही बनाएगा। तो अगर जाइगोट हमारा यहाँ पर बन गया है तो जाइगोट के बनने के ऑलमोस्ट 40 आवर्स के अंदर क्लीवेज का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। क्लीवेज यानी टूटना, जो हमारा जाइगोट है वो अब डिवाइड होगा, क्लीव होगा दो सेल्स के अंदर, और इस तरीके से वो अपने नंबर को इंक्रीज करेगा। ह्यूमन बींग्स के अंदर अगर मैं बात करूं तो होलोब्लास्टिक क्लीवेज होती है। होलोब्लास्टिक क्लीवेज का मतलब ये है, होलो यानी कंप्लीट, कंप्लीटली जो एक सेल है वो दो सेल के अंदर टूट जाएगा और हमारे को देखने को मिलेगी two celled stage. Two celled stage के बाद बारी आएगी फोर सेल्ड की और फोर सेल्ड स्टेज के बाद बारी आएगी एट सेल्ड की। याद रखना है बच्चों, जब ये सेल्स टूट रहे हैं तो up to this stage 16 celled stage के बारे में अगर मैं बात करूं, अप टू 16 सेल्ड हमारे ये जो सेल्स है, इन सेल्स को हम बोलते हैं, जो सेल्स इस पर्टिकुलर टू सेल्ड स्टेज में है, फोर सेल्ड स्टेज में है, एट सेल्ड स्टेज में है, तो इन सेल्स को हम बोलते हैं ब्लास्टोमियर्स। तो ब्लास्टोमियर्स जो हैं वो इंडिविजुअल सेल्स हैं जो इसके अंदर में प्रेजेंट है। अब 8 सेल टू 16 सेल, 8 सेल देख सकते हो बॉल लाइक स्ट्रक्चर बन गया है सेल्स का, कुछ इस तरीके से सेल्स अरेंज हो गए हैं। तो 8 सेल से लेकर 16 सेल्ड स्टेज वाले स्ट्रक्चर को हम नाम दे देते हैं मॉर्यूला का। तो morula refers to 8 to 16 celled structure. Okay, अब 8 से 16 सेल के बाद यहाँ पर आएगा नेक्स्ट स्ट्रक्चर जिसको हम क्या बोलते हैं, ब्लास्टोसिस्ट बोलते हैं। अब ब्लास्टोसिस्ट की अगर मैं बात करूं, ये याद रखना है बच्चों, जैसे जैसे हमारा सेल, हमारा जाइगोट फर्दर क्लीव कर रहा है, टूट रहा है, तो ये फैलोपियन ट्यूब से निकलता हुआ यूट्रस की तरफ जाना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर हमारा 16 सेल स्ट्रक्चर कन्व-, जो कन्वर्ट हो रहा है ब्लास्टोसिस्ट के अंदर। के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ये ब्लास्टोसिस्ट के पोजीशन अगर देखें तो ये ब्लास्टोसिस्ट 16 सेल स्ट्रक्चर हमारा यहाँ पे बना, तो ये अब यूट्रस के अंदर एंटर करना शुरू करता है। 16 सेल से जैसे ही ब्लास्टोसिस्ट बनेगा, ये अंदर यहाँ पर यूट्रस के अंदर एंट्री इसकी शुरू हो जाएगी। तो अभी तक याद रखना है बच्चों कि जो साइज था हमारे डेवलपिंग एम्ब्रियो का, up till 16 celled structure size does not change, जितना साइज है उतना ही रहेगा हमारे एम्ब्रियो का, उसके अंदर फर्दर क्या हो जाते हैं, सेल्स डिवाइड होना शुरू हो जाते हैं।
देख सकते हो स्ट्रक्चर जो है, जो शेप है, सॉरी जो साइज है वो कंसिस्टेंट है, बराबर है। बट जैसे ही यहाँ पर हमारा ब्लास्टोसिस्ट बनेगा, ब्लास्टोसिस्ट बनते ही ये ब्लास्टोसिस्ट यूट्रस के अंदर एंट्री लेता है और उसके और यूट्रस के अंदर जो एंडोमेट्रियम हमारी प्रेजेंट है वो एंडोमेट्रियम इसको भर भर के न्यूट्रिएंट सप्लाई करेगी। जैसे ही न्यूट्रिएंट्स इसको सप्लाई होंगे तो ये क्या हो जाएगी, बढ़नी शुरू हो जाएगी। अब जब ये बढ़ रही है तो हमारे पास अगर याद करें तो दो लेयर्स प्रेजेंट थी। अब यहाँ तक आते आते ब्लास्टोसिस्ट के ऊपर कोरोना रेडिएटा ऑलमोस्ट डिसॉल्व हो चुकी है, बचती है सिर्फ जोना पेल्यूसिडा। अब यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर हमारे ब्लास्टोसिस्ट वाली स्टेज है, ब्लास्टोसिस्ट वाली स्टेज के ऊपर zona pellucida is present, Z P is present. तो जब ये ग्रो हो रहा है साइज के अंदर तो ये प्रेशर एग्जर्ट करेगा बाहर वाली वॉल के ऊपर, और जैसे ही प्रेशर एग्जर्ट होगा क्रैक आएगा वॉल के अंदर। जैसे ही क्रैक आएगा वो टूटेगी, अलग होगी, और अलग होती है जब वो तो उसके अंदर से हमारा जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो निकल आएगा। समटाइम्स ये जो पर्टिकुलर क्रैक आता है वो प्रॉपरली नहीं आता है और ये जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो एक से दो एम्ब्रियो के अंदर डिवाइड हो जाता है। तो इस केस में हमारे मोनोजाइगोटिक ट्विंस बनते हैं। क्या बनेंगे? Monozygotic twins. ओके, अगर मैं आगे बात करूं तो ये ब्लास्टोसिस्ट अब पहुंच चुका है यूट्रस के अंदर। अब यूट्रस के अंदर जो हमारी एंडोमेट्रियम नाम की लेयर है, उस एंडोमेट्रियम नाम की लेयर के अंदर ये कहीं अराउंड यहाँ पर अटैच होना है। ओके, तो जब ये अटैच होगा तो किस तरीके से होगा? ब्लास्टोसिस्ट के अगर मैं स्ट्रक्चर की बात करूं तो जब 16 सेल्ड से हमारा ब्लास्टोसिस्ट बना था तो ये जो ब्लास्टोसिस्ट था इसके अंदर कुछ चेंजेस आए थे। लेयर्स देख सकते हो इसकी, बाहर की तरफ एक लेयर है जिसको हम ट्रोफोब्लास्ट बोल रहे हैं। ट्रोफोब्लास्ट वो लेयर है जिसके अंदर फ्लैट सेल्स हैं। जो हमारे यहाँ पर 16 सेल्ड के जो सेल्स थे वो अब थोड़े-थोड़े फ्लैट होना शुरू हो गए और उसने बाहर वाला स्पेस, आउटर लाइनिंग ऑक्यूपाई कर ली और उन फ्लैट, उन चपटे सेल्स को हम बोलते हैं ट्रोफोब्लास्ट। ट्रोफोब्लास्ट के अंदर जो बाकी बचे कुचे सेल्स थे उन्होंने एक मास बना लिया, इकट्ठे हो गए सबके सब, और इकट्ठे होने के बाद हम उसको बोलते हैं इनर सेल मास। सेल के इनर के अंदर कुछ मास प्रेजेंट है, इनर सेल्स हैं वो। ओके, तो ये इनर सेल मास यहाँ पर प्रेजेंट है जिसको हम आईसीएम भी बोलते हैं।
ओके, तो इनर सेल मास हो गया ये वाला। अब अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर एक कैविटी भी प्रेजेंट है। कैविटी कौन सी? यहाँ पे दिस एक कैविटी प्रेजेंट है जिसको हम बोलते हैं ब्लास्टोसील। तो ये जो ब्लास्टोसील है ये यहाँ पर प्रेजेंट होगी। ओके, और आउटर लाइनिंग में क्या है? Trophoblast is present. अब बारी आती है IMPLANTATION की। तो IMPLANTATION के प्रोसेस अब होगा और यहाँ पर क्या होगा कि ये जो हमारा ब्लास्टोसिस्ट है वो नीचे की तरफ आ रहा है। नीचे की तरफ एक एरिया है जिसको हम बोलते हैं embryonal disc. Embryonal disc, embryonal disc पे जैसे ही ये पर्टिकुलर हमारा ब्लास्टोसिस्ट पहुंचता है तो यहाँ पे ये एडहियर हो जाता है, चिपक जाता है। चिपकता है जब तो हमारी ट्रोफोब्लास्ट वाली जो लेयर है, जैसे सपोज यहाँ पर ये हमारी एंडोमेट्रियम है और एंडोमेट्रियम के ऊपर यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर ब्लास्टोसिस्ट है वो आकर अटैच हो गया। आउटर में जो लेयर है वो कौन सी है? ट्रोफोब्लास्ट की है, और यहाँ पर अंदर की तरफ क्या है? इनर सेल मास है। ठीक है, तो ट्रोफोब्लास्ट अब क्या करेगा ना, कुछ फैक्टर्स को रिलीज करेगा। कुछ फैक्टर्स रिलीज होंगे ट्रोफोब्लास्ट में से और वो फैक्टर्स क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर एंडोमेट्रियम की लेयर को कोरोड करने का काम करेंगे। इसके अंदर कुछ कोरोडिंग एंजाइम्स होंगे। कोरोड करना यानी खदेड़ देना, ठीक है, पेनिट्रेट करेगा। ये पर्टिकुलर जो हमारा ब्लास्टोसिस्ट था वो इस एंडोमेट्रियम की लाइनिंग को ब्रेक करेगा। जैसे सपोज this is endometrium और एंडोमेट्रियम के ऊपर हमारा यहाँ पर कुछ इस तरीके से ट्रोफोब्लास्ट अटैच हो गया है। तो जब ट्रोफोब्लास्ट अटैच हुआ है तो यहाँ से ये क्या करेगा, इसको पेनिट्रेट करेगा और पेनिट्रेशन के टाइम ये कुछ फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस इसके अंदर पेनिट्रेट कर देगा। तो यहाँ पर कुछ फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस कुछ इस तरीके से बन जाएंगे। जब ये इसको पेनिट्रेट करेगा, डिसॉल्व करेगा, तो फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस जिसको हम विलाई भी बोलते हैं वो बन जाएंगे। अब इस विलाई के दो काम हैं। पहला काम तो ये इसको, इस पर्टिकुलर एम्ब्रियो को यहाँ पर यूट्रस की लाइनिंग के साथ एडहियर होने में, चिपकने में, अटैच होने में, इम्प्लांट होने में, धंसने में काम करेगा, हेल्प करेगा। और दूसरा काम इसका ये है कि ये इस पर्टिकुलर एम्ब्रियो को या इसका क्या काम करेगा, नरिशमेंट का काम करेगा, इसको नरिश करने में भी हेल्प करेगा। ठीक है, तो ये दोनों पर्पस यहाँ से ये सॉर्ट करेगा। And this process, this phase is known as implantation. Implantation लगभग 6 से 12 दिन के अंदर अंदर FERTILIZATION के हो जाता है। IMPLANTATION का प्रोसेस हो चुका है, हमारा जो एम्ब्रियो है वो अब एम्बेड हो चुका है यूट्रस की लाइनिंग के अंदर और इस तरीके से अभी अटैच्ड है। इसकी अटैचमेंट के बाद अब यहाँ पर मदर की तरफ से प्लेसेंटा फॉर्मेशन भी स्टार्ट हो जाता है। प्लेसेंटा फॉर्मेशन की वजह से क्या होगा, इस एम्ब्रियो को permanently up till nine months एक न्यूट्रिएंट रिजर्व की तरह वो काम करेगा। इसको न्यूट्रिएंट्स क्या करेगा, वो प्रोवाइड करेगा। So this was all about fertilization and implantation. I hope video आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। In case you want to see more such videos, please subscribe to my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.